Hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ias point में। तो गाइस मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे और आप सभी की स्टडी भी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। तो गाइस जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, कल जो हमने डिस्कस किया था, लास्ट जो हमारा टॉपिक था वो था अंकुरित, और आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं, हम डिस्कस करने वाले हैं गाइस कुछ स्थलीय आवास के बारे में, जिसमें से एक टॉपिक है हमारा मरुस्थल। तो इसके बारे में आज हम अच्छे से जानेंगे और आप सभी लोग हेडिंग में भी देख पा रहे हो। तो चलिए गाइस आज की वीडियो देरी ना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं एंड आप लोग मुझे अच्छे से सुनेंगे एंड आपको सुन के आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे और उसके बाद अगर आपको कोई भी पॉइंट नहीं समझ आता है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। So guys let get started. मरुस्थल वह जगह है जहाँ पर जो भी मतलब गाइस वो जो जगह होती है ना वो एक मृत होती है, जहाँ पर मिट्टी नहीं पाई जाती है। वह स्थान होता है गाइस, वह जो स्थान होता है ना वो एक अनुपजाऊ होता है, जहाँ पे मिट्टी नहीं पाई जाती है। ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है, जहाँ पर बस बालू और पत्थर ही पाए जाते हैं। तो गाइस बिल्कुल आपने सही सुना, वहाँ पे सिर्फ बालू और पत्थर ही पाए जाते हैं। वह स्थल कहलाता है मरुस्थल। वर्षा भी वहाँ पे बहुत कमी के साथ होती है। यहाँ पर जहाँ पर गाइस जमीन जीवन जी पाना, मतलब जिस तरीके से अगर हम उस जगह पे जाएं तो वहाँ पे जीवन अगर हम जिएं तो वहाँ पे जीवन यापन करना एक तरीके से असंभव होता है, काफ़ी असंभव होता है। ठीक है, ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और गाइस वह जो स्थान होता है जो अनुकूलन के लिए पर्याप्त नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसी बहुत सारी जगह हैं जैसे मरुस्थल है, रेगिस्तान है, जो आ, क्या होता है गाइस वहाँ पर आसानी से जो ऊँट होते हैं ना गाइस वो वहाँ पर आसानी से रह पाते हैं। तो ये अनुकूलन से ही संभव हो पाता है। <coughs> सॉरी गाइस, तो क्या है कि वो अनुकूलन से ही संभव हो पाता है। जैसे आप सभी जानते हो गाइस, जैसे कि आप सभी लोग में भी जानते होंगे कि ये जो ऊँट है ना, आ, वो उसके बारे में मैंने आपको बताया था कि ऊँट में अनुकूलन के बारे में कि उसके जो पैर होते हैं वो काफ़ी लंबे होते हैं और उनके पैरों में खुर भी काफ़ी नरम होते हैं और वो ऊष्मा जो होती है ना गाइस वो उनकी बॉडी पर उनकी बॉडी तक, मतलब जो ऊँट होता है ना उनकी बॉडी तक ऊष्मा नहीं पहुंचती है। ये भी मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। और गाइस तो जो ऊँट होते हैं ना वो दिन में ही निकलते हैं और कम मात्रा में ये लोग पानी पीते हैं। उत्सर्जन की प्रक्रिया भी काफ़ी कम मात्रा में होती है। उनकी गर्दन लंबी होती है और आसानी से पत्तियों को तोड़ के खा सकते हैं। उनकी गर्दन लंबी होती है, इसी कारण उन पत्तियों को तोड़ के अच्छे से खा सकते हैं। अगर कहीं पे पेड़ दिखाई देते हैं रेगिस्तान में आप सभी को, पता है गाइस कि रेगिस्तान में पौधे होते हैं, वो पौधे की एक विशेष प्रकार की संरचना होती है, जैसे नागफनी का पौधा, उसमें क्या होता है गाइस, वो कांटेनुमा होता है, वहाँ पर ज़्यादा पाए जाते हैं, ठीक है, वहाँ पे कांटेनुमा पौधे ज़्यादा पाए जाते हैं। क्यों पाए जाते हैं ये अभी लोग हम लोग अच्छे से जानेंगे। आपको समझना है गाइस कि आखिर ऐसा क्यों होता है, वहाँ पर आखिर कांटेनुमा पौधे क्यों पाए जाते हैं। तो गाइस जो नागफनी का पौधा होता है, ऐसे क्षेत्र मरुस्थलीय पौधे जो कांटेनुमा होने के कारण वो उनकी पत्तियां हैं और वो कांटे का रूप ले लेती हैं। तो गाइस जो उनकी पत्ती होती हैं वो कांटे का रूप ले लेती हैं और उनके तने का जो काम है वो प्रकाश संश्लेषण को क्रिया करने का होता है। ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। गाइस आई होप आपको अच्छे से समझ आ रहा है मैं आपको क्या समझा रही हूँ। आप इसको पॉइंट वाइज क्लियर करें एंड आप मुझे अच्छे से सुने, ठीक है। तो क्या हो रहा है गाइस कि वो प्रकाश संश्लेषण को क्रिया करना होता है और वो तना उसका खाना बनाता है, ठीक है। पत्ते कांटेनुमा हो जाते हैं क्योंकि वहां पर पानी नहीं होता है, ठीक है, ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। गाइस क्या होता है कि पानी ना होने के कारण उनके जो उनकी जो जड़ होती है, उनकी जो रूट होती हैं, काफ़ी नीचे तक चली जाती हैं। ऐसे जो आप इसको बोल सकते हैं कटीले पौधे की कमी नीचे तक होती है। पानी को प्राप्त करने के लिए ऐसा होता है गाइस कि जो पानी उनकी बॉडी से ना निकले तो इसीलिए उनके पत्तों का आकार कांटेनुमा हो जाता है। आपको अच्छे से ध्यान रखना है। मे बी आप सभी को अच्छे से समझ आ रहा होगा। अगर आपके गाइस पॉइंट वाइज नहीं क्लियर होता है तो आप मुझको कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ठीक है, लेकिन आप मेरे को अच्छे से सुने। यहाँ पर क्या होता है गाइस कि जो ऊँट होते हैं, ऊँट के अलावा भी यहाँ पे क्या रहते हैं, यहाँ पे सांप भी रहते हैं, चूहे भी रहते हैं। और गड्ढे में जो चूहे होते हैं ना गाइस, वो वहाँ पे गड्ढे में रहते हैं नीचे, ठीक है, जैसे कि आप सभी लोग पिक्चर में भी देख पा रहे हैं, जो बालू से नीचे स्थित हैं, ठीक है, गड्ढे पर, तो वो रात में ही निकलते हैं इसमें चूहे। ये भी आपको अच्छे से समझ लेना है गाइस। अब हम लोग देखने वाले हैं पर्वतीय क्षेत्र के बारे में कि आखिर पर्वतीय क्षेत्र होता क्या है। तो गाइस पर्वतीय क्षेत्र वो स्थान है जो अपने आसपास इलाकों से काफ़ी ऊंचा होता है, उसे हम लोग पर्वतीय क्षेत्र कहते हैं। पर्वतीय क्षेत्र में काफ़ी प्रकार के पेड़ पौधे होते हैं, काफ़ी कलरफुल होते हैं वो, ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है।
ठीक है, उस प्रकार से वहाँ पर जो पाए जाने वाले जो जंतु होते हैं ना गाइस, वो असाधारण होते हैं, वो काफ़ी तेज़ दौड़ सकते हैं और वो खुर भी होते हैं, ठीक है, वो खुरे होते हैं, खुर होते हैं। बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं जो खुर के कारण क्या होता है, पर्वतों पर आसानी से चढ़ जाते हैं। ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। पर्वतों पर क्या होता है गाइस, अनुकूल की जो अनुकूल के अकॉर्डिंग वहाँ के जो जानवर होते हैं, वहाँ के जो एनिमल्स होते हैं का विकास होता है। तो पर्वतों के अनुकूल ही उनका विकास होता है एनिमल्स का, ये भी आपको अच्छे से जान लेना है। ऐसे जानवर जो पर्वतीय क्षेत्र में रह पाते हैं, बहुत ऐसे पर्वतीय क्षेत्र हैं जहाँ पर पेड़ पौधे की अपेक्षा बर्फ होती है, ठीक है, पेड़ पौधे की अपेक्षा वहाँ पे बर्फ भी अच्छे से पड़ती है। बर्फ़ में कैसे दिखाएंगे, दिखेंगे कि जैसे पर्वतीय क्षेत्र होते हैं कलरफुल होते हैं, तो कहा एक तरीके से वहाँ पर ऐसे जो एनिमल्स मिलेंगे आपको जो पर्वत से बिल्कुल सेम होते हैं। उनका जो कलर होता है ना गाइस, वो बिल्कुल जो उनकी बॉडी होती है वो एक तरीके से पौधों की तरह ही वहाँ पे पर्वतीय क्षेत्र की तरह होती है और एक तरीके से वो पहचानने में भी नहीं आते हैं कि वो एनिमल्स भी हैं। ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। पर्वतीय क्षेत्र में कुछ रूप इस तरीके से होता है और जिनका कलर ब्लैक होता है, ठीक है। जो सांप होते हैं ना गाइस, जो कई सांप होते हैं ना, जिनका जो सांप होता है पर्वतीय क्षेत्र में, उनका कलर ग्रीन कलर का होता है। आपको ये भी अच्छे से ध्यान रखना है गाइस। मे बी आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा एंड इसको लेके आपका कोई भी डाउट है तो आप उसको क्लियर कर सकते हैं। And thank you so much guys. Guys अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप इस पर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you so much guys, bye bye. आज की वीडियो यहीं पे फिनिश होती है। अब हम आपसे मिलते हैं कल, तब तक के लिए thank you so much guys and bye bye.